हेलो बच्चों, EDUCATION AXIS में आपका स्वागत है। देखिए क्या कह रहा है इस प्रश्न में, दो घनों जिनमें से प्रत्येक का आयतन 64 cm³ है के संलग्न फलक को मिलाकर एक ठोस बनाया जाता है, इसके, इससे प्राप्त घनाभ का पृष्ठ क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए। दो घन है, देखिए थोड़ा यहाँ आकृति को सही से देखिए कैसे बनता है। दो घन है, पहला घन हो गया, दो घनों जिनमें से प्रत्येक का आयतन 64 है को संलग्न फलकों को, मतलब फलक से फलक सटा कर रखा गया है, मतलब इसी के इसके इसके ये जो पीछे वाला इस साइड दिख रहा है ना, इस साइड के बराबर एक वर्ग बना लीजिए, ठीक। फिर ये सामने वाला जो साइड दिख रहा है इस साइड के बराबर भुजा का एक वर्ग बना लीजिए। तो क्या हो गया, दो घन संलग्न में संलग्न फलक मिलाकर क्या बन गया, ये एक घनाभ बन गया। अब कह रहा है इस घनाभ का क्या बताइए, पृष्ठ क्षेत्रफल बताइए, जिनमें से इसका और इसका ये जो दो अलग अलग घन है, एक घन और ये दो घन, दोनों का आयतन कितना है, चौंसठ चौंसठ अलग है, प्रत्येक का 64 है। तो एक का अगर भुजा मालूम हो जाए तो इसका भी भुजा ऑटोमेटिक मालूम हो जाएगा, ठीक। तो चलिए हम लोग इसे बनाते हैं। प्रश्न से, प्रश्न से मालूम है घन का आयतन बराबर, घन का आयतन बराबर कितना है, 64 cm³ और तो घन का आयतन बराबर फार्मूला होता है भुजा क्यूब, या इसे आप एल कह लीजिए, तो एल क्यूब बराबर 64, और तो एल बराबर कितना हो जाएगा, पावर खत्म होगा तो रूट लगाएंगे, और जब पावर 2 से ज़्यादा होता है तो रूट के अंदर लिखना अनिवार्य होता है, मतलब 3 का जोड़ा लगाएंगे तब रूट से ये बाहर होगा, ठीक है। तो लगा दीजिए 3 का जोड़ा, 64 कितना हो जाएगा, 4 गुना 4 गुना 4, 4 चौका 16 चौका 64, 4। इट मीन्स एल बराबर कितना ज्ञात हो गया, 4 सेंटीमीटर। इस घन की लंबाई भी 4, चौड़ाई भी 4 और ऊंचाई भी 4 सेंटीमीटर। अब दोनों का आयतन बराबर है, समान है, प्रश्न कर रहा है, इसीलिए इसकी भी लंबाई 4, चौड़ाई 4 और ऊंचाई 4 हो जाएगा। तो इन दोनों घन को सम्मिलित कर कर इकट्ठा अगर देखते हैं तो ये क्या दिख रहा है हमें, घनाभ दिख रहा है। तो आ जाते हैं घनाभ में। अब घनाभ में तो घनाभ में लंबाई कितनी हो जाएगी, तो यहाँ से यहाँ तक 4 और यहाँ से यहाँ तक 4, तो 4 4 8। एल बराबर हो गया 8 सेंटीमीटर। बी बोले तो चौड़ाई, तो चौड़ाई कितना है 4 सेंटीमीटर और ऊंचाई उतना ही है जितना घन का था, एच बराबर 4 सेंटीमीटर। अब इस प्राप्त घनाभ का क्या करना है, पृष्ठ क्षेत्रफल बतलाना है। तो घनाभ इसमें कुल या वक्र नहीं कह रहा, जब कुल या वक्र ना कहे तो आप समझ लीजिए कुल कहना चाह रहा है ये। तो लिखेंगे चूंकि घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर क्या होता है formula, two into L B plus B H plus H L. इस पे वैल्यू पुट कर देंगे। टू इंटू एल बी लंबाई गुने चौड़ाई, तो लंबाई अभी ज्ञात हुआ आठ और चौड़ाई है चार, बी एच मतलब बी है चार और ऊंचाई भी है चार, एच एल तो एच है चार इंटू एल मतलब लेंथ लंबाई है आठ, ठीक। टू इंटू आठ चौक बत्तीस, चार चौका सोलह, फिर आठ चौक बत्तीस, है ना। दो गुना सबको जोड़ दीजिए, कितना हो जाएगा बत्तीस और बत्तीस चौंसठ और सोलह हो जाएगा अस्सी, अस्सी दूना एक सौ साठ सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर, चूंकि ये एरिया है तो एरिया में लगाते हैं स्क्वायर, एक सौ साठ सेंटीमीटर स्क्वायर इस घनाभ का पृष्ठीय क्षेत्रफल हो गया, ठीक है।